रादे रादे साधना किचिन में आपका स्वागत है कैसे है आप लोग उम्मीद करती हो अच्छे होंगे तो आज हम गौार की फरी की सबजी बनाएंगे छटपटी मसाले दाल तो चलिए बनाना सुरू करते हैं मैंने थोड़ी सी गौार की फरी लिए है इसको हम दोनों तरफ से काट देंगे और इसके छिलखा को निकाल लेंगे हम कच्छी है मेरी गौार की फरी और ये बहुत ही स्वाधिष्ट बनती है तो देखिए मैंने दोनों तरफ से निकाल लिया है इसका डंठन और इसको छील लिया है अब इसको हम क्या करेंगे छोटे-छोटे पीसों में हम इसको काट लेंगे इससे क्या है कि हमारी सब्जी बहुती टेश्टी बन के आए आप छुरी से भी काट सकते हैं मैं कैंची से काट रही हूँ आप इसके छोटी-छोटे और पीस कर सकते हैं और बड़े-बड़े भी कर सकते हैं मैंने इतना ही छोटा-छोटा कर रही हूँ यह भूती आप यकीन मानिए यह भूती स्वाधिस्ट बनती है और ये तो आप बनाओगे तो खुदी पता चल जाएगा कितनी स्वादिश्ट बनती है तो देखिए मैंने ये काट ली है सारी फली काट ली है मैंने चोटी-चोटी अब मैं इसको दो से तीन पानी में इसको मैंने दो के लिया आई हूँ अब मैं इसको कुकर में डाल दूंगी और मुझे इसमें पानी डाल देना है मुझे पानी इसमें इतना डालना है ये डूब जाए थोड़ा पानी इसमें और डाल देंगे और इसका ढकन बंद करके मुझे इसमें एक सीटी लगा लेनी है मुझे इसमें एकी सीटी लगानी है इसको उबालना है आपको एक बार अपने घर पर जरूर बनाए और हमें बताएं आपके गवार की फरी कैसी बनी तो देखिए मेरी उबाल चुकी है यह अब मैं इसको चल्ली में निकाल दूँगी इससे क्या है कि इसका सारा पानी निकल जाए और मैं चल्ली को टेड़ा कर दूँगी इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे सारा पानी चल्ली से निकल जाए और मैं इसको एक तरफ कर लूँगी और मुझे चल्ली को टेड़ा कर देना है तो मेरा तेल गरम हो चुका है इसमें मैं आधी चम्मस जीर डाल दूँगी और कटी हुई मिर्ची डाल दूँगी और थोड़ी सी इसमें हींग डाल दूँगी हींग हमारी खाने को पचाती है हींग डालना बहुत ज़्यादा जरूरी है और थोड़ी सी इसमें हल्दी डाल देंगे हल्दी से कलर बहुत अच्छा बनके आता है और अब हमारी गौर की फरीयों को डाल देंगे इसमें अब क्या है हम इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से चम्मस से चला के इसको मिक्स कर देते हैं इससे क्या है कि हमारी जो भी इसमें मसाले हैं तेल हैं वो अच्छे से गौर की फरियों में मिक्स हो जाए और इसको हम इसमें और भी मसाले डाल देते हैं और गैस को मैंने कमी रखा है अब इसमें हम लाल मिर्ची डाल देंगे आदी चमस जनिया डाल देंगे आदी चमस और नमक डाल देंगे स्वादनु साथ आप अपने इसाब से कम या जादा डाल सकते हैं और इसको फिर से हम मिक्स कर देंगे सब्जी को और हमें यह अच्छे से हमको ढख देनी है ठाली से और इसको 5-5 मिनिट में हमें सब्जी चला के देख लेनी हैं इससे क्या है कि हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बदन ही दवा दें इससे क्या होगा हमारे आने वाली वीडियो सबसे पहले आपके पास में पहुंचेगी आप अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ सेर करें इससे बो भी इस रेस्पी का आनन्द उठा सकें आप मैंसे ऐसे बहुत सारे हैं जो हमारी वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो आप ऐसा ना करें आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हम आपके लिए ऐसे ही हर रोज नई-णई रैस्पी लाते रहें आप अपना साथ बनाई रखें तो देखिए मेरी सबजी बन करके तैयार है मैंने इसको गैस से नीचे उताल लिया है तो चलिए इसमें बाके के मसाले भी डाल देते हैं मैंने थोड़ा सा किचिन किंग डाल दिया है इससे स्वात बड़ा ही डबल हो जाता है थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल दी है अब हम इसको फिर से मिक्स कर देंगे मेरी सब्जी बनने में ज्यादा टैम नहीं लगा है साथ से आठ मिलट में मेरी सब्जी बन चुकी है आपको हमारी सब्जी कैसी लगी हमें कमेंट में बताना ना भूले मैं आपको प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ क्या बात है मेरी सब्जी बनके तयार है आपको हमारी सब्जी कैसी लगी हमें कमेंट में बताना ना भूले आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दे हमारी इस रेस्पी के लिए एक लाइक तो बनता है तो चलिए इसी के साथ हमारी वीडियो समाप्त होती है आप से मिलेंगे अगली वीडियो में जैसे रिरादे